जै शिकल की, जै शेयराम, जै हुर्मान भारत वर्ष के लिए 4 जून 2024 एक एतियासिक दिन साबित होने वाला है मंगलवार का दिन है क्या मंगल दंगल कराने के लिए तैयार है? क्या मंगल किसी के लिए वास्तों में शुब संयोग लेकर आने वाले हैं? क्या मंगल किसी के लिए अमंगल करने वाले हैं? आज का मेरा वीडियो एक ऐसे टॉपिक पर जिसके पीछे आज पूरी दुनिया लगी हुई है सस्पेंस जब मैं कल की अवतार पर वीडियो बनाती हूँ तो सबसे पहले मैं यही बात कहती हूँ कल की अवतार के मिशन में कब किस तरह से बाजी पलट जाए यह कोई नहीं कह सकता यानि मैं कहती हूँ सस्पेंस फूल मिशन उनका मिशन एक ऐसा मिशन जो बहुत ही हिडन वे में अलग तरीके से काम कर रहा है उनके काम करने का पैटर्ण जो है वो हम मनुश्यों से बिलकुल अलग हाला कि वो माना अवतार लेकर धरती पर आए हैं लेकिन हैं तो वो इश्वर रूपी अवतार साक्षात श्रीहरी ने जब कलकी के रूप में धरा पर जन्म लिया है तो उनके काम करने का तरीका उनके अंदर की शक्तियां एक नॉर्मन इंसान से बेहद अलग हैं और इसलिए चूंकि उनका यूनिक पैटर्ण यूग परिवर्तन के लिए अब काम कर रहा है तो जो भी चीजे हो रही है वो किसी इंसान को निराशा की और लेके चली जा रही है और किसी इंसान को धेरो खुशिया मिल जा रही है तो यह हार और जीत का फैसला अब केवल सुप्रीम कंट्रोलर कलकी भगवान के हाथ में एड़ दा प्रिजेंट मॉमेंट चला गया है लेकिन हर कोई उस अलोकिक समय का इंतजार कर रहा है जिस समय ये खबर आएगी कि क किस्टी की जीत हुई और कौन जीते जीते हार गया जबने मेहनत की लेकिन हर कोई जब मेहनत करता है क्या हर मेहनती इंसान को सफलता मिलती है बिलकुल नहीं मेहनत करना अलग बात लेकिन मेनत करने के पश्चायद यदि आपका डारेक्शन सही नहीं है यदि आपका वीजन सही नहीं है तो रैट वीजन से ही इंसान लाइफ में सकसेस पाता है और इन सब के अलावा आपकी लाइफ में प्लैनेट बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं एवं जो सुप्रीम कंट्रोलर है उसके इच्छा भी होनी जरूरी है हर कोई ध्यान करने में आजकल लगा हुआ है लेकिन ध्यान करने से ही हर कोई अपने जीवन में उन शक्तियों को प्राप्त कर ले जो युनिवर्स हमें देना चाहती है ध्यान के फलसरूप ये जरूरी न नहीं क्योंकि ध्यान करते समय मन का एकाग्र होना बेहत आवश्यक है प्लस युनिवर्स देखती है कि उस ध्यान के माध्यम से जब ब्रह्मांड की शक्तियों से हम अपनी कुछ इच्छा पूरी करवाना चाहते हैं तो वो मेरी इच्छा सही है या गलत उसमें क्या सभी की भलाई नहीं थे क्या वो एक अच्छी शुरुवात के लिए इच्छा है बहुत सारे पॉइंट्स कवर करने पड़ते हैं नरेंद्र मोधी भी ध्यान लगाने के लिए चले गए हैं चार जून के ठीक पहले और इसलिए सभी लोगों को अबजिक्शन है क्योंकि फर्स जू कर हमारे देश के प्रधानमंत्री ध्यान कैसे लगा सकते हैं किसी ने इसे नौटंकी बताया तो किसी ने कुछ और और कॉंग्रेस के एक नेतातों मौन साधना को लेकर इतने विचलित हुए हैं उनके मन में इतना जहर भर गया कि वो चाहते हैं कि नरेंद्र मोधी हमेशा ह हमेशा के लिए मौन हो जाएं तो किसी के लाइफ के लिए किसी व्यक्ति को लेकर इंसान यदी मन में इतनी नफरत पाल रहा है बिना यह जाने कि वास्तों में इश्वर की मर्जी क्या है इंसान लाख बुरा चाहे होता वही है जो भगवान को मनजूर होता है अब 4 जून क हो आज शाम पांच बजे से हर मीडिया चैनल हर मीडिया शोशल मीडिया हो या फिर इलेक्ट्रोनिक मीडिया लेकिन हर कोई exit पोल की बात करेगा और ठीक उसके पहले मैं अपने analysis के तोर पर आप लोगों को बतला रही हूं कि वास्तों में 4 जून का मंगल किसके लिए जिते जिते हार जाएगा और जिसकी कामना हार की आज हो रही है वो आखिर में जीत जाएगा किसी भी पार्टी को मैं favor नहीं दे रही हूं बिलकुल biased होकर मैं अपना वीडियो नहीं बना रही हूं बलकि मैं अपने वीडियो के माध्यम से भले likes ना मिले और भले views ज्यादा ना मिले लेकिन जो सही है उसी पर मैं अपना वीडियो देती हूं आज कल social media का अलग चलने जिस topic को लोग देखते हैं कि जादा से जादा view मिलते हैं उसे topic को लोग cover करने की कोशिश करते हैं भले वो सत्य से दूर है चलिए अब मैं आती हूं अपने असली point पर चार जोन यानि मंगल वार का दिन मंगल जिसके कुंडली में बहुत अच्छा result देने वाला बन जाता है यानि वो योग कारक होता है यानि वो शुब कुछ positive result देने वाले घर में बैठा रहता है तभी वो मंगल किसी को वास्तों में शुब समाचार देता है और और प्रत्य कर देशित उसको परिणाम मिलता है अपनी मेहनत का आज मेहनत हर पार्टी कर रही है और हर किसी की यहीं तमना है कि उभी की पार्टी जीते और वो जब खुलेगा जादूई पिटारा चार जूर को सबकी निगाहें रहेंगी टीवी स्क्रीन पर और मोबाइल स्क्रीन पर कि क्या होने वाला है रिजल्ट सभी ने अपने अपने आकड़े बताए और सभी ने अपना अपना नाम कोई कॉंग्रेस पार्टी को जिता रह रहा है लेकिन आज जो घमासान मचा हुआ है वो मुख्य रूप से एक तो है एंडिये और दुसरा है इंडी एलायंस इन दोनों पार्टियों को लेकर आज जो घमासान मचा हुआ है उसमें इंडी एलायंस का कहना है कि अब प्रधान मंत्री पूर्व प्रधान मंत्री बनन जो है बहुत थी शुब्र संयोग लेकर बना हुआ है चल रहा है उसकी ऐसी दशा है जिसमें अब नरेंद्र मोदी भले ही बहुत सारे चैलेंजस को फेस करेंगे लेकिन हैट्रिक लगाने के लिए पूरी तरह चार जून दोहजार 24 का शुब्र संयोग उनके जीवन में दस्तक देगा यानि लाख कोई कहले कि नरेंद्र मोदी हारने वाले हैं मैं अपने वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक यही बात पहुंचाना चाहती हूं कि नरेंद्र मोदी जवाहलाल नेहरू के पश्चात वो प्रधान मंत्री होंगे जो तीसरी बार फिर से नसिप प्रधान मंत्री बनेंगे बलकि अपने देश को नई उचाईयों तक पहुंचाएंगे साधना कर रहे हैं वो साधना से समस्याओं का किस प्रकार समाधान मिलेगा यह मैं नेक्स वीडियो में बतलाओंगी आज के वीडियो में मैंने सिफ इस टॉपिक को कवर किया है अब यह चार जून का दिन आप लोगों को बतलाएगा कि वास्तों में एंडिये की जीत हो रही है या इंडिया जीत रहा है क्योंकि एक्जिक पोल को कॉंग्रे की वो आकड़ा जो सरकार बनाने के लिए जरूरी है उसको तो क्रॉस करेगी है लेकिन चार सो पार जो नरेंद्र मोदी का जुमला है पूरे टाइम उन्होंने कहा अब चार सो पार तक पहुंच रही है या नहीं या क्रॉस कर रही है चार सो पार यह तो मैं अभी नहीं यानि 4 जून का दिन उनके जीवन में एक एतियासिक दिन बन कर उभरेगा और हमारे भारतवर्ष से जो जलने वाले लोग हैं शायद उस दिन वो लोग भी निराश होंगे क्योंकि चाइना और पाकिस्तान नहीं चाहते कि फिर से एक बार नरेंद्र मोधी प्राइम मिनिस्टर बने फंडी उन्होंने दी नरेंद्र मोधी के अगेंस्ट में बहुत सारे डिबेट्स हुए प्रोशेशन निकाले गए और आगे भी ये अंदोलन जारी रहेगा लेकिन अगर कोई अपनी राय रखना चाहता है वो उसकी अपनी परसनल ओपीनियन है मेरा जो परसनल ओपीनियन है वो मैंने शेयर किया देखते हैं चार जून का दिन किसके लिए लगी और किसके लिए अनलगी होता है कौन होता है इन सरकार में और कौन हो जाता है आउट अब ये इन और आउट का गेम सक्सेज और डाउनफॉल का गेम ये चार जून की पूरा दिन यह जो चलता रहेगा उसमें कभी किसी के हाथ निराशा लगेगी और कभी किसी के दिल में आशारुपी दिपक जलेगा Thank you very much for watching my video.